बाढ़ में डूबे गांवों से लगातार लोगों का रेस्क्यू किया जा रहा है NDRF की टीम की तरफ से। वायुसेना और सेना के लोग भी लगे हैं, लेकिन इस वक्त हम लोग एक गांव में मौजूद हैं, Kangra जिले के इंदौरा और फतेहपुर इलाके का ये गांव है। और देख सकते हैं बच्चे, छोटी बच्चियां, महिलाएं, बुजुर्ग, तमाम लोगों को लगातार NDRF के जवान निकाल रहे हैं। मलकाना गांव बताया गया और इसी तरह से धाराओं के बीच में पूरा का पूरा गांव डूबा हुआ है। पौंग बांध से जो पानी छोड़ा जाता है। कितने दिन से फंसे हुए थे आप लोग?
दस पंद्रह रोज।
दस पंद्रह रोज पहले पानी आ गया था।
हाँ हाँ पानी हाँ।
तो आप लोग अब तक क्यों नहीं निकल पाए थे?
कैसे ज़्यादा आएगा तब पानी घेर लिया।
घेर लिया।
हाँ सरदार का मोटर पर तब घेरा सरदार।
जी जी हो।
हाँ यहाँ पर रहो पानी घटका दो तब जना आएगा गाड़ी तब चले जाना सब आदमी।
तो कितने लोग और हैं अभी अंदर? और कुछ लोग हैं?
आए अभी दो लोग और।
दो लोग और हैं।
हाँ जी।
पूरा सामान लेकर आप लोग निकल रहे हैं?
नहीं और सामान वहीं पे छोड़ दिया है बाइक है और सब सामान है वहीं पे है अभी।
यहाँ आप लोग का घर है या बाहर से यहाँ आए हैं कमाने?
हम लोग तो बाहर से आए हैं कमाने पर यहाँ पे बहुत देर से रह रहे थे कभी इतना पानी नहीं आया।
हाँ, कभी इतना नहीं, चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है।
चारों तरफ से पानी से घेरा हुआ है।
जी देख सकते हैं ये ब-, बच्चे को, क्या नाम है बेटा?
इस इसका नाम बलराम है।
क्या नाम है? बलराम। बलराम है कि अब निकल रहे हो, ठीक लग रहा है?
ये अभी नहीं बोलता है उतना।
नहीं बोलता है। कितने लोगों को निकाला आपने यहाँ से अभी तक?
कम से कम पंद्रह से बीस लोगों को हमने रेस्क्यू किया है, जहाँ पे पानी की कई जगह गहरे भी हैं, पाँच से दस फुट। तो हमने इसके साथ साथ आए, एक दूसरे का चैन बना के, एक दूसरे का हाथ पकड़ के, और बच्चों को भी साथ साथ में लेके आ रखे हैं।
तो अभी और लोग हैं वहाँ मलकाना?
लमसम सात लोग और हैं, लेकिन उसमें से कुछ आना चाहते हैं, कुछ रुकना ही चाहते हैं। तो अभी बात करेंगे उनसे मिलके कि क्या उनका स्थिति है, उसके बाद फिर हम बताएंगे आपको।
तो यहाँ तक अभी तक आप लोग नहीं पहुंचे थे। बाढ़ का पानी देख सकते हैं, कैमरा पर्सन आपको दिखाएंगे। यहाँ तक अभी तक आप लोग नहीं पहुंचे थे।
हाँ, यहाँ तक क्योंकि दो दिन पहले पानी की बहाव बहुत तेज़ थी, इसकी वजह से हम लोग यहाँ पे आ नहीं पाए थे। तो टापूनुमा बना हुआ है और पानी का फ्लो इधर ज़्यादा है। तो हमारी बोट है साइड पे रुकी हुई है, तो वहाँ पे उनको ले जाएंगे, वहाँ से बोट्स के सहारे उनको वो साइड निकालेंगे और दोबारा फिर हम देखते हैं जो और भी लोग बचे उनको रेस्क्यू करेंगे अभी।
देख सकते हैं चारों तरफ से टापू नुमा बना हुआ है, गांव है इसके पीछे, जहां जाना खतरे से खाली नहीं है। और इधर से भी पानी, इधर से भी पानी। कैमरा पर्सन दिनेश देहड़ी आपको दिखाएंगे। और इन पानियों के बीच से जो गांव फंसे हैं, लोगों को निकाल रही है NDRF की टीम, चाहे बच्चे हो। दिनेश जी पीछे की तस्वीरें दिखाएं। NDRF की टीम लगातार लोगों को निकाल रही है, बच्चे हों, बूढ़े हों, महिलाएं हों, छोटी बच्चियां हों, बुजुर्ग हों, कुछ लोग आना नहीं चाहते। लेकिन इसी तरह के बहाव में Kangra जिले के इंदौरा और फतेहपुर में लोग फंसे हुए हैं। और News18 India देश का नंबर वन न्यूज चैनल लगातार Himachal Pradesh के अलग-अलग इलाके से बाढ़ की हर तस्वीर आपको आप तक पहुंचा रहा है।